दिखाएगे वही होगा जो सही आप देख रहे हैं यूपी बुलेटिन लाइव बलिया उत्तर प्रदेश से प्रभारी संजर राय की रिपोर्ट बलिया उत्तर प्रदेश कोटेदार बेच रहा सब जी दबंग चला रहा सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान खबर बलिया जनपत के बांस्टी रोड धानक शेत्र के शीतल दबनी गाव की है जहां सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान हरिजन कोटे की है जिसका नाम बजरंगी राम है मगर ग्रामीनों का आरोप है कि खुद कोटेदार बजरंगी राम सबजी बेच रहा है और उत्त गाव के ही दबंग पन की सिंग तथा मुकेश सिंग की मिली भगत से दबंगई के बल पर सरकारी सस्ते गल्ले की दुकान संचालित किये जा रहे हैं मीडिया से रोबरू होते हुए अधिवक्ता कैश सिंग ने बताया कि वास्तव में ऐसे कुकृत्य करने वाले लोग गाउं में है जिनके भए से पूरी गाउं भएवीत है तथा उल्टे सीधे कार्य किये जा रहे हैं आये सुनाते हैं अधिवक्ता कैश सिंग की जुबानी किया कुछ कहा था ज्याड है? पंकी बटिया था, तू ना बटके। ना बटके। ना बटके। ओ हमेशा पंकी बटके लूँदुदार हैं? युद्धा मेशा वीडियो कोंगी कोंगी के। बटके लासलिए अभी तुत कुटना तरह ना दोनी कोटधार था नम चाहता ना कि अब अभी अभी माना वी बटा आता अभी कोटा पर बाता अब मालिक नेखे अब एक टेट में मन्दाई भात दिहाल जी तुछों में भ्यटाई खरा में तुक अपने भाता बाता इस आफीशुपने बाता डूरा हो जोली जोली सब्सक्थी तुकलने विए प्राज ने प्राहिगें आदिया ने इस श्रॉण में अफ्शिण करें देता करो कौने रखोला है अब तो सब्सक्राइब और बनावे ये इन अपड़ेट नहीं जाना आप बठाव में को ने तरी अपने बारे में पड़्चे दीजिए जी मेरा नाम कैश हुमार सी है, मैं ग्रामपोर सिदा दोनी का निवास में हूँ, ठानाद माडी रोड, प्लाग धुभां, जीला बलिया जी आपने एक कोटेदार के संबंद पर सोसल मीडिया पर कुछ चीजे वाइरल की थी, उसके संबंद हमें आप पूरी बात बता सकते हैं क्या, जी मैंने अभी तुरंद, आज चोवीस तारीको, चोवीस बारत और बाइस को, हमारे गाउं के बज़रंगी रहा, जो हर्जन है, इंगा कोटा है, वो बेचारा है, सब्गी बेच रहे हैं, यहां के एक दबंग, जिसको कई बाद रथा दिया है, अभी कोई करवाई नहीं हुआ, कोटा चला रहा है, अक्या करता है, अब उठला का लोग को पर्थान करता है, जो इनके खिलाब में जाते हैं, अंबंगा द वीडियो में वी दिया गया, हम जिला दाइकारी से मिलेंगे, इसकी सुचना देंगे, इसके बारे में आप आगे क्या कुछ करवाई कर मतलो कराना साते हैं, जी, हम जिला दिकारी मुहदे से, जिला कुर्ती विभाग में कई बार दठालती है, अब जिला दिकारी मुहदे स मिलकर इसे अवबत कराएंगे